देखिए, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे gic lecturer PGT के बारे में। ये न्यू बैच अपना रहेगा इंग्लिश के लिए, इंग्लिश लैंग्वेज और ग्रामर के लिए, मतलब ग्रामर, लैंग्वेज और लिटरेचर के लिए। अब लिटरेचर कितना आपको मिलेगा इस पर बाद में बात करेंगे, पहले ग्रामर पर डिस्कस करते हैं क्योंकि ग्रामर कंप्लीट अपने पास अवेलेबल है, इसलिए मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। तो ये अपना संपूर्ण बैच है, पेड बैच है, बट मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करा रहा हूँ। इसमें हम लोग complete grammar, complete practice batch, vocabulary और नोट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। नोट्स ग्रामर के कैसे मिलेंगे, उनका क्या प्रोसेस है और लिटरेचर के नोट्स मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, वो सारी बातें आगे डिस्कस करेंगे। पहला भी बात ध्यान से सुन लीजिए इस वीडियो को पूरा, क्योंकि हो सकता है बीच में आप वीडियो को अधूरा देखें फिर आपके कुछ डाउट्स रह जाएं। ये कोर्स कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, इस पर भी आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली ये अपना यूपीपीएससी से जो gic lecturer की जॉब निकलती है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम इसके सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे। सब्जेक्ट अपना होगा इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश लिटरेचर। यहाँ पर ये आपको कंप्लीट अवेलेबल कराया जाएगा और इसमें काफ़ी हद तक अपने पास अवेलेबल चीज़ें हैं, वो कहाँ मिलेंगी आगे डिस्कस करेंगे। इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप आप कब करेंगे मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। आप डायरेक्ट वीडियो को बंद करके इस नंबर पे कॉल मत करना, अभी पहले सुन लीजिए एक बार। चैनल कहाँ मिलेगा, कौन कौन से चैनल हैं, प्लेलिस्ट क्या है, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप या नोट्स के लिए व्हाट्सएप नंबर, कॉलिंग नंबर, वो सारी आपको अभी आगे मिल जाएंगे। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं इसके सेक्शन ए के बारे में। सेक्शन ए में इन्होंने आपको दिखाया यहाँ पर कंप्लीट लिटरेचर, जिसमें यूपी पीजीटी के इसमें काफ़ी राइटर्स मैच कर रहे हैं और कुछ अलग राइटर्स और हैं। बेसिकली ये थ्योरेटिकल और ऑब्जेक्टिव दोनों पेपर होगा, इसलिए आपको ध्यान से चीज़ समझना है। तो यहाँ पर ये सारे के सारे आपके राइटर्स रहे, फिर लिटरेरी टर्म्स, मोमेंट्स वगैरह सारे यहाँ पर मेंशन हैं। उसके अलावा यहाँ पर ये और आपके टर्म्स हैं, इसके अलावा यहाँ पर ये आपको क्रिटिसिज्म इन राइटर्स का आपको पढ़ना है। अब बात करें सेक्शन बी के बारे में, लैंग्वेज के बारे में, तो passage, sentence correction, narration, transformation, including active passive. Including मतलब समझना, अगर आप एसएससी बैंकिंग वगैरह के पेपर आप सॉल्व करते होगे तो उसमें केवल एक्टिव पैसिव नरेशन आता होगा, लेकिन यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन मतलब क्या है, आपका एक्टिव से पैसिव तो है ही, जैसे कि डिग्री चेंज करना आपस में, या सिनोनिम या एंटोनिम का यूज़ करना सेंटेंस में, वो चीज़ें यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन और इंक्लूड होंगी। यहाँ पर ये आपका वोकैब रहा, ये पैराजम्बल का मतलब पी क्यू आर एस वगैरह, प्रेपोजिशंस फिल करने फिल इन द ब्लैंक में, ये आपका वोकैब का सेशन आया है, ये वोकैब का रहा है। फिगर स्पीच आपको सारे देखने मिलेंगे, प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस ये भी आपको देखने मिलेगा। अब ये कंप्लीट पैकेज जो है ये आपको कहाँ अवेलेबल होगा, अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
और उससे पहले ये कहाँ से फॉर्म निकला है, ये यूपीपीएससी से निकला हुआ है। पोस्ट का नाम है लेक्चरर, मेल और फीमेल दोनों के लिए। सिलेबस इसमें दिया है, रिटन प्री में होगा और आपका जो मेंस होगा उसमें आपका रिटन होगा। आई थिंक उसमें प्री में आपका होगा ऑब्जेक्टिव और मेंस में आपका होगा रिटन, मतलब आपको लिखना है वहाँ पर। इंटरव्यू इसमें नहीं है, यहाँ पर ही गलत लिखा हुआ है, इंटरव्यू इसमें नहीं है, प्री और मेंस केवल है। उत्तर प्रदेश में निकलता फॉर्म, इसकी ये वेबसाइट रही। अब आगे डिस्कस करते हैं, इसमें जो आपका फर्स्ट पेपर होगा उसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, 40 क्वेश्चंस जीएस के होंगे। इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, जीएस के लिए आप मेरे पास मत आइए। 80 क्वेश्चंस जो कवर अप करने हैं जिसमें लिटरेचर और लैंग्वेज दोनों इंक्लूड है, इसके ऊपर मेरा फोकस रहेगा। अब क्या रहेगा वो आगे देखते हैं। और दूसरा जो आपका मेंस पेपर होगा इसमें आपका ऑप्शनल पेपर होगा जिसमें 20 क्वेश्चंस आपके लॉन्ग शॉर्ट मिलाकर के होंगे जो आपको लिखने हैं, और एक आपका ऐसे लिखना होगा हिंदी में, और आपको हिंदी जनरल हिंदी कुछ क्वेश्चंस आएंगे, ये सबके लिए कंपलसरी होगा, कोई भी सब्जेक्ट का आपका हो। और बाकी का आपका ये वाले 20 क्वेश्चंस आपके इंग्लिश में आएंगे जो आपको लिखने उनके आंसर्स। अब grammar complete A to Z complete grammar आपको uphaarClasses पे मिल जाएगा देखने के लिए। और इसका आई थिंक जहाँ तक मुझे उम्मीद है समीर पाठशाला चैनल पर 40 से लेकर के और 50% सिलेबस कवर अप किया गया है समीर पाठशाला, जिसमें टर्म्स हैं, विलियम शेक्सपियर कुछ प्लेस हैं, वर्ड्सवर्थ हैं, शैले हैं, ये सब आपको देखने मिलेंगे, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। लेकिन आप सोचो कि कंप्लीट जीआईसी का लिटरेचर मिल जाए वो नहीं मिल पाएगा, इसलिए मैं पहले ही मना कर दे रहा हूँ। तो 40 से 50% आपका लिटरेचर मिल जाएगा इस चैनल पे बहुत ही डिटेल में अच्छे तरीके से, और ग्रामर 100% मिल जाएगा uphaarClasses पर। अब आप चाहें तो इस पीडीएफ को जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपके सामने अभी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, इस वीडियो डाउनलोड कर लेना और इस लिंक पर क्लिक कर देना पीडीएफ में, तो आप डायरेक्ट प्ले लिस्ट पहुंच जाओगे जहां पर कंप्लीट ग्रामर पड़ा हुआ है। आप चाहें तो मैनुअली uphaarClasses यूट्यूब पर सर्च करना, फिर ये लोगो ऐसा दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक कर देना, फिर आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, आप प्लेलिस्ट पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पर ये वाली प्लेलिस्ट ढूंढनी है जिसमें लिखा होगा सम्पूर्ण Arranged English Grammar. यहाँ पर दो सौ चौरासी, तीन सौ बीस जितनी वीडियोस लिखे हुए हैं, बस ये वाली प्लेलिस्ट आपको खोलनी है। जैसे आप इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे तो आपको सम्पूर्ण इंग्लिश ग्रामर यहाँ पर ऐसे लिखा होगा, यहाँ पे सारे वीडियोस लाइन से होंगे। इसमें 283 वीडियोस हैं। अभी मैं इसमें सिंथेसिस वीडियो और ऐड कर रहा हूँ जो कि पड़े हुए हैं, अरेंज करके डालूंगा। तो यहाँ पर 320, 340 वीडियोस हो सकते हैं। टेंशन ज़्यादा लेनी नहीं है, सारे वीडियोस लाइन से हैं, अरेंज हैं, टॉपिक वाइज हैं, कोई भी आगे पीछे नहीं है। पहली बात तो ये, और दूसरी बात ये कि इसमें सपोज कि 320 वीडियोस हैं तो 320 वीडियो 320 घंटे के नहीं है, हर एक वीडियो एक घंटे का नहीं है। कुछ वीडियो 10 मिनट्स के हैं, कुछ वीडियो 40 मिनट्स के हैं। तो ओवरऑल 90 आवर्स यानी 3 महीने का कोर्स आपका कंप्लीट है।
अब आपको इनके नोट्स बनाने बैठ करके इन ग्रामर के और एक ही चीज़ों को रिवाइज करना है। अगर आपकी इच्छा है रेन मार्टिन को पढ़ने की तो रेन मार्टिन का पेड बैच अपने पास चल रहा है, उसके लिए आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। मैं केवल और केवल ग्रामर पे फिलहाल फोकस कर रहा हूँ, लिटरेचर की आगे बात मैं करूँगा। तो यहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, इसके नोट्स आपको सेल्फ में बनाने हैं। अगर नोट्स भी चाहते हो ग्रामर के तो आगे भी मैं बता रहा हूँ कैसे मिलेंगे। अब बात करें प्रैक्टिस बैच वोकैब की, तो इसकी दोनों प्लेलिस्ट यहाँ पर बनी हुई हैं, आगे देख लेना। इसमें वीडियोस इतने भी दिखाई दे, इसमें और बढ़ गए होंगे जब आप देख रहे होगे, या फिर मिलने वाले जल्दी ही आपको हैं। इसके अलावा बातचीत करने के लिए, डिस्कस करने के लिए आप टेलीग्राम पर हमें ढूंढ सकते हो, आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, या इस लिंक पर क्लिक कर देना पीडीएफ से, तो भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर लोगे। आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम के अलावा। अगर आप चाहें तो जो नाइन थ्री वाला नंबर अभी बता दूंगा आगे मैं, आप उस पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। नोट्स के लिए केवल ग्रामर के, लिटरेचर के नोट्स अवेलेबल नहीं है, केवल क्लासेस अवेलेबल हैं, वो आपको समीर पाठशाला चैनल पर मिल जाएंगी। अगर आपको नोट्स चाहिए तो उसके लिए आप केवल कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। वो नंबर आपके सामने ये रहा है। कॉल या व्हाट्सएप केवल और केवल ग्रामर के नोट्स अवेलेबल हैं। अगर आप नहीं लेना चाहते हो तो आप डायरेक्ट नोट्स बनाइए, सबसे अच्छा ये आपके लिए रहेगा। जो भी उस एग्ज़ाम में आएगा वो सारी चीज़ें मैंने दे रखी हैं और वो बची हुई चीज़ें भी मैं काम उस पर कर रहा हूँ। आप चाहें तो इस पीडीएफ में इस लिंक पे क्लिक कर देना, तो ग्रामर के नोट्स में क्या क्या चीज़ें हैं, कैसा बने हैं नोट्स, वो आपको यहाँ पे समझा दिए जाएंगे। अगर आप वो लिंक खोलना डायरेक्ट चाहते हो प्लेलिस्ट वाली, तो इस पर क्लिक कर दें, तब भी आपकी खुल जाएगी, या मैनुअली सर्च कर सकते हो। तो मेरी बात फिर से सुन लेना, ग्रामर के लिए मैं चैनल बता दी, इस पर कंप्लीट आपको चीज़ें मिल जाएंगी। और जो लिटरेचर है उसमें फोर्टी से फिफ्टी परसेंट समीर पाठशाला पे मिल जाएगा। केवल लेक्चर्स अवेलेबल हैं और अवेलेबल किए जा रहे हैं, उस पर काम चल रहा है, इसलिए आप इसलिए कॉल मत कीजिए कि हमें लिटरेचर नोट्स चाहिए, सारी क्लासेस चाहिए। जो भी कुछ अवेलेबल होगा वो चैनल पे आपको मिलता रहेगा, उसके लिए आपको पैनिक नहीं होना है। केवल और केवल नोट्स अगर चाहते हो, नहीं बनाना चाहते हो, टाइम कम है, तो आप ये नोट्स बाई कर सकते हो। ये आपके लिए जानकारी थी। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।